आज बनाएँगे papad की न्यू recipe. आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी और खाएँगे जब स्वाद इतना आएगा कि बार बार बनाना चाहोगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की video में हम papad की न्यू recipe बनाने जा रहे हैं। वैसे तो हमने papad की पहले भी बहुत सारी recipe बना रखी है, लेकिन आज ये यूनिक सी recipe है, पहले कभी नहीं बनाई होगी आपने। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें, बहुत ही पसंद आ जाएगी आपको ये recipe. इसके लिए मैंने लिए हैं यहाँ पर तीन से चार आप papad ले सकते हैं, पाँच भी ले सकते हैं या क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं। आप papad चाहे उड़द की दाल का लें या फिर मूंग दाल का लें। मैंने ये मूंग दाल का papad ले रखा है और इसको आपने तोड़कर इस तरह से मिक्सी जार में डाल लेना है। और यदि आपके papad सीले सीले हैं तो आप थोड़ा सा धूप में इसको रख दे। धूप लगाकर दोस्तों ये कड़े से हो जाएँगे, तब आपने इसका इस्तेमाल करना है। अब इसको मिक्सी जार में डालना है और मिक्सी जार में इसका फाइन सा पाउडर बना लेना है। देखिए पाउडर बन गया है। इसको निकाल लेते हैं एक बाउल में। इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे, अभी हम एक काम और कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक पैन, गैस पर रख दे गर्म होने के लिए। इसमें डाल लेना है आपने एक चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल आप कोई भी ले सकते हैं या फिर देसी घी भी ले सकते हैं। तेल के गर्म होने पर आपने इसमें डालनी है तीन से चार कलियाँ लहसुन की। लहसुन को आप गोल भी काट सकते हैं या इस तरह से काट सकते हैं या फिर लहसुन का पेस्ट भी यूज कर सकते हैं। इस तरह से काटी हुई लहसुन बहुत ही बढ़िया टेस्ट देती है, तो आप अपनी इच्छा अनुसार काट ले लहसुन को जिस भी शेप में काटना चाहते हैं। अब एक प्याज ले लिया है, इसको भी हमने बारीक बारीक काट कर डाल दिया है और एक चम्मच इसमें जीरा डालेंगे, ऊपर से एक चम्मच धनिया डाल लेते हैं और इसको मिक्स करके भूनना है। थोड़ा सा भून जाने के बाद दोस्तों आपने इसमें डालना है हींग पाउडर आधा छोटा चम्मच। हींग से इस recipe का स्वाद बढ़कर आएगा, तो इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं, यानी भूनना है आपने सिम गैस पर। गैस आप सिम ही करके रखें। तो जब तक हमारा ये प्याज भूनता है फटाफट से एक काम कर लेते हैं। लेना है आपने वही मिक्सी का जार और इसमें डाल लेना है आपने मुट्ठी भर हरा धनिया। धनिया की आप डंठल भी ले सकते हैं, साफ करके ही आपने लेना है धनिया। और इसमें डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च और एक डाल लेते हैं इसमें लहसुन की कली और एक इंच अदरक काट कर डाल लेते हैं। और इसमें जाएगा थोड़ा सा ठंडा पानी ताकि इसका कलर बिल्कुल भी चेंज ना हो। और इसको पीस लें। देखिए फाइन सा पेस्ट हमारा बनकर रेडी है, ये देखिए। और दोस्तों थोड़ा सा पानी जार में डालकर इसको धोकर भी कटोरी में ही डाल ले ताकि आपका बिल्कुल भी मटेरियल वेस्ट ना जाए। तो ये काम हमने कर लिया है। फटाफट से अब देख लेते हैं अपने प्याज को। प्याज हमारा भून चुका है इस तरीके से। अब इसमें डाल लेते हैं, एक चम्मच डालेंगे इसमें देगी मिर्च या फिर आप काश्मीरी लाल मिर्च भी ले सकते हैं और आधा चम्मच इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। तो ये डालकर आपने मिला देना है, मिक्स कर देना है इसको। और जब ये भून जाए आपका प्याज अच्छे से, तब आपने इसमें वही धनिया वाला पेस्ट जो हमने बना कर रखा है वो डाल लेना है और इसको मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद दोस्तों अच्छे से पक जाने के बाद आपने इसमें डालनी है एक कटोरी दही।
दही को आप फैट कर ले। तो मैंने यहाँ पर दही ली है और इसको अच्छे से चला देना है। नहीं चलाएँगे तो ये फट जाएगी, इसलिए फटाफट से इसको चलाना है और रुकना नहीं है बिल्कुल भी। जब ये पकने लग जाए तब आप इसको छोड़ सकते हैं। अब ये पकने लग गई है, थोड़ा सा हम इसमें पानी भी डाल देते हैं। बस वही कटोरी धोकर डाल लेते हैं पानी ताकि आपका पूरा मसाला यूज़ हो जाए। देखिए इस तरह से ये पकने लगा है। अब इसमें कुछ मसाले डाल लेते हैं। अब दोस्तों आपने इसमें डालना है एक चम्मच नमक या फिर आप टेस्ट के अनुसार नमक डाल सकते हैं। और डालेंगे इसमें एक चम्मच पाव भाजी मसाला या आप गरम मसाले का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पाव भाजी मसाला लिया है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट देगा ये मसाला। तो इस तरीके से आपने ये डाल लेनी है और इसको पकने देते हैं। बाकी और फालतू कुछ नहीं डालेंगे इसमें। और इसको ढक कर दोस्तों पकाना है। बिल्कुल सिम गैस कर दें और इसको पकाते रहें, तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं। अब लिए हैं मैंने यहाँ पर दो उबले हुए आलू। इस तरीके से इसको हम कद्दूकस कर लेते हैं। कद्दूकस हो चुका है। अब इस आलू को हम डालेंगे जो हमने papad का पाउडर बनाकर रखा था, बस उसमें डाल लेते हैं आलू को और इसको मिक्स करेंगे। papad का पाउडर और आलू हमारे मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें डाल लेते हैं थोड़े से मसाले, थोड़ी सी लाल मिर्च डाल लेते हैं आधा छोटा चम्मच और नमक डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच, या टेस्ट के अनुसार आप डाल सकते हैं। और डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच ही गरम मसाला और आधा चम्मच डालेंगे इसमें साबुत जीरा। और ये रहा चुटकी भर हींग पाउडर। बहुत ही बढ़िया टेस्ट देगा इस तरह से डाला हुआ मसाला। और डालेंगे इसमें एक चम्मच बेसन। अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं यहाँ और भी लूँगी बेसन। और इसको मिक्स कर देते हैं अच्छे से। यदि आपका डो थोड़ा सा पतला लगे, यानी दोस्तों ये अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा है, तब आपने एक चम्मच इसमें और बेसन ले लेना है। मैं यहाँ एक चम्मच और बेसन ले रही हूँ, बस ज़्यादा नहीं लेंगे, इसमें मेरा ये डो परफेक्ट बन जाएगा। तो इस तरीके से ये डो बन गया है परफेक्ट। ये देखिए दोस्तों इस तरह से ये बन गया है। अब आपने हाथ साफ करके हाथ पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसके रोल बनाने हैं। रोल आप छोटे बड़े कर सकते हैं। आपने इसके छोटे छोटे रोल बना लेने हैं, यानी कि जैसे छोटे रसगुल्ले होते हैं उस साइज में आपने इसको बना लेना है। तो ये देखिए दोस्तों सारे बन चुके हैं हमारे गोले। अब लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई को आपने पहले ही गैस पर रख देना है गर्म होने के लिए और उसमें तेल डालकर रख दें। और उस गर्म हुए तेल में आपने ये बॉल सारी डालनी है और इनको तलना है। आप एक एक दो दो करके डालें। जब ये अपनी जगह छोड़ दें यानी हिला लें इसको, फिर आपने दूसरे डालने हैं। इसी तरह से दोस्तों आपने सारे बॉल इसमें डाल लेने हैं और इनको चलाते जाएं। बिल्कुल भी रुकना नहीं है, नहीं तो आपके ये एक दूसरे से चिपक सकते हैं या फिर कढ़ाई में लग सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ये सारे हो चुके हैं इस तरीके से। जब ये अच्छे से सीख जाए यानी थोड़ा सा ब्राउन कलर हो जाए तब आपने इनको निकाल लेना है। ये बहुत ही सिंपल सी और टेस्टी recipe बनी है दोस्तों।
आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना। तो देखिए दोस्तों, सारे निकाल लेने हैं मैंने बॉल, थोड़े से फूल चुके हैं और इनको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अब देख लेते हैं अपने तड़के को। तो तड़का हमारा इस तरह से हो गया है। देखिए जो दही डाली थी उसने कैसे घी छोड़ दिया है, बिल्कुल अच्छे से हो गई है। अब इसमें थोड़ा सा पानी और डाल लेते हैं, यदि आपको ये ग्रेवी गाढ़ी सी लगे। अपने टेस्ट के अनुसार आप इसमें पानी डालकर इसको पका सकते हैं, यानी जितनी गाढ़ी चाहते हैं या फिर पतली चाहते हैं उस हिसाब से आपने इसमें पानी डाल लेना है। और डालेंगे इसमें वही बॉल्स जो हमने बनाकर रखी थी papad की और आलू की। दो मिनट और लगेंगे, बस इसको पकाना है। दो मिनट में आपकी recipe बनकर रेडी हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, डालते ही ये थोड़ी सी फूल गई है। बहुत ही बढ़िया recipe बनी है, बिल्कुल नरम नरम कोफ्ते। तो इस तरीके से दोस्तों आपने papad से ये recipe बना लेनी है, खाने में ज़बरदस्त, देखने में सुंदर। तो इस तरीके से दोस्तों आप कब बना रहे हैं ये recipe हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। इस recipe को दोस्तों आप चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी पूरी जिस मर्जी के भी साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ भी ले सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसी ही एक और recipe के साथ नेक्स्ट video में, तब तक धन्यवाद।